हे गाईज वलकम बैक टुब जोलो सिक्स टड़ी पोइंट और आज हम करने वाले आपके सीरीज का पार्ट थ्री सीरीज आपका एक रीजनिंग का टोपिक है और इसके अभी तक हम आपके दो पार्ट कर चुके हैं आपका एक आपका नंबर सीरीज है तो यह आपका थर्ड लक्चर है जिसमें हम आपका नंबर सीरीज पढ़ेंगे हैं अलफबेटिकल और वर्ड वाली सीरीज आपके पढ़ चुके हैं और अगर आपने वो दोनों वीडियो नहीं देखिए हैं तो उसके लिए आपको प्लेलिस्ट का लिंक आपको इसे डेस्क्रिप्शन में मिल जाएगा तो वहां से जाके आप उन दोनों को जरूर देख ली गा, उसे के साथ अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लिए, किसी भी टाइप की रिजिनिंग को करने के लिए और सभी अपडेत्स पाने के लिए एग्जाम के, क्युक्ति हम जोर बैलेजिनिंग करेंगे वह आपके किसि भी एक HSL, RRB, NTBC, RRB, Group D, SSC, JD, MRC, LMRC, यह जो आपके reasoning के मैं topics करा रहा हूँ, यह आपके सभी common topics है, सबसे पर आप common topics करा हूँगा, और जब topics थोड़े से अलग-अलग होंगे, तो हम आपके exam wise divide भी कर दूँगा उनको, ठीक है, तो जो जो आपके common topics हैं, पहले वही पढ़ते हैं, और इसको start करते हैं, हमने alphabetical series में देखा था, कि बहुत सारी theory थी, और फिर आपके word वाली series में भी थोड़ी सी theory थी, बट number का मैं आपको बता दूँ, number में कुछ pattern follow होते हैं, और कोई एक certain pattern नहीं होता, कि हर एक question के लिए अपका हर बार एक अलग pattern होगा, ठीक है, तो जब भी आपको question करना है, series को easily solve करने का सबसे easy तरीका यह होता है, कि आप अपना mind open करो, simple आप question को read करो, भीना options को देखे, ठीक है, simple आप question को read करो, पता करो कि उसमें क्या pattern चल रहा है, या तो यह हो सकता है कि उसमें plus हो रहा है, या फिर उसमें minus हो सकता है, कि डो digits के भी कितने digits का difference है, या फिर उसमें divide हो रहा होगा, या multiply हो रहा होगा, या addition हो रहा होगा, square हो रहा होगा, cube हो रहा होगा, ऐसे चीज़े ही सिर्फ आपके reasoning में होती है, तो यही चीज़ आपको चेक करनी होंगी नंबर सीरिज में कि क्या होता है तो हम चलिए स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले आप सिर्फ फर्स्ट को देखिए और आप सिर्फ इसको नोटिस करिए इस options को भूल जाए कि option नाम की कोई चीज भी है तो इसको जब देखते हो तो आपका जो first है यह 18, 21, 24, 27 जब आप इसको read करते हो तो इन दोरों के बीच में आप check करो कि कितनी digits का difference है 18, 19, 20, 21 तो मतलब 3 का difference है ओके हमने 3 add कर दिया तो 21 आगया फिर हमने 3 plus करा तो 27 आगया यह तो अच्छा है फिर हमने फिर से plus 3 किया तो 27 आगया ओके 24 के बाद 27 आगया तो हम plus 3 करेंगे तो 30 होना चाहिए 30 option में यह रहा आपका तो यह आपका correct answer है अब आपको बहुत सा students को लगे हो कितना easy सा question और छोट बड़ा number आगया जहाँ पे शयद जिनोंने आज तक कभी series नहीं करी उनको देखके इसको थोड़ा सा tough लग रहा होगा but relax, relax जो भी आपसे यहाँ पे बोला उसी चीज़ को यहाँ पर आपको follow करना है और कुछ जादा नहीं करना आपको सिर्फ इन numbers को read करना है और पता करना इन सभी के बीच में क्या relation है, कितनी digits का difference है और हमको उसी तरीके से उस pattern को जो pattern हमको समझ में आ रहा है वो pattern हमारा next दो number के बीच में follow हो रहा है या नहीं ठीक है यहाँ पर आपके जो numbers है वो आपका 885 जब आप next देखते हो तो यह आपका 870 आप जब इन दोनों के एक दू तो यहाँ पर आपका 870 आता है आप फिर से यही चीज़ करके देखते हो तो आपका 855 आ जाएगा ज़रूरी नहीं है कि आपने जो पहले सोचा हो next में भी follow हो तो जब ऐसा next में follow नहीं होगा that means वो pattern नहीं लग रहा बट आपका next में भी follow हो रहा है तो फिर आप फिर से 15 डिडक्त करना है और हमारा next answer आजाएगा तो अगर आप इसमें से 15 minus करोगे तो आपका क्या answer आएगा आपका answer बताएए सोच के देखिए आपका answer आएगा 25 अगर आप यहाँ पर देखते हूँ तो आपका answer यहाँ 825 ओके हम अब आपके next question पर move करते हैं next question है आपका question number 3 जब भी आपकी class start हो, guys daily आपकी reasoning की class है वो daily रात को 8 बजे start हो जाती है तो 8 बजे आप ऐसा A4 size sheet लेकर बैठ जाए अगर वो एक pen लेगे और जो जो question होते हैं उनको आने से पहले solve करके देखा करो फिर video को continue करा करो और फिर देखा करो कि मैं उसमें क्या बता रहा हूँ अग इतना जादा difference है पता है नी चल रहा कि पहले 3 ता फिर 9 ता इतनी जल दी 27 आगे फिर 81 और यह तो पता नी क्या ही हो रहा है ठीक है तो यहाँ पर आपको यही problem find करनी कि इसमें हो क्या रहा है अगर आप इसको read करते हो 3 9 जा 27 ठीक है 3 9 जा 27 9 इंटर 27 आप करोगे तो आपको क्या आएगा 3 7 21 1 का 1 3 2 6 7 and 8 तो यह आपका यहाँ पर 8 ठीक है तो आपको क्या करना है जो भी आपका next number है उसको आपको 3 से multiply कर देना है हर एक number को आपको 3 से ही multiply करना है यह ऐसा नहीं करना 3 को 9 से फिर 9 को 27 से इस तरीके से नहीं करना आपको यह वाला pattern इसमें follow नहीं हो रह पहले आप 3 को 3 ने खुद से किया 3 इंटू 3 ठीक है फिर 3 ने 9 से किया 3 इंटू 27 फिर 3 ने 27 से किया 3 इंटू 27 इस इक्वल टू 81 फिर 3 से किसको multiply करना है आपको 3 को 81 से multiply करोगे तो 3 बंजा 3 ठीक है यह तो हमको बता चलेगा कि हमारा जो अगर आपको पूरा multiply हो भी नहीं आपको calculation करने की जरुद भी नहीं है इसमें बिल्कुल जरुद नहीं है आपको पूरा multiply करना ही नहीं 81 इंटू 3 करना ही नहीं है आपको सिर्फ 1 लिख है last में तो 3 बंजा 3 आप देख लिजए आपके किस option में last में 3 आया होगा यह है तो यह आपका answer आ गया और अगर आपको करके देखना है आपका mind इतना जादा calculated है आप calculate कर सकते हो mind में तो देखो 3 आपका answer आ गया easily ठीक है अब हम आपके next question पर move करते है next question है आपका 149 1625 और guys डरिये मत मैं इस वीडियो के नीचे एक blog का link दूँगा मैंने आपका एक blog बना दिया जहाँ पर मैं आपके reason के questions भी time to time post कर दिया करूँगा जहां से जाके आप उसको check out कर सकते हो और वहीं पर आपके journal awareness current affairs जितने भी होंगे वो सब ही आपके daily जो मैं आपर वीडियो में post करता हूँ उसके बाद आपको वहाँ पर भी जाकर मिल जाएंगे इसलिए इसकी वज़ा से आपको ना तो PDF बहुत सारी save करेगे रखनी होंगी phone में जब भी आपको read करना हो आप direct blog पे जाकर पढ़ पाओगे ठीक हमारा next question है 149 16 25 अब फिर से वही problem अब एक और नया pattern अब यहाँ पे नहीं आता यहाँ पे नहीं आता यहाँ पे नहीं आता कोई pattern following नहीं हो रहा है यह बड़ी headache हो गी आपके लिए ठीक है तो अब यहाँ पे आप फिर से वीडियो का pause करो और खुद से करके देखो कि क्या चीज़ हो रही है इन दोनों के बीच में कितने digits का difference है 3 का difference है इन दोनों के बीच में 5 का difference है ओके इन दोनों के बीच में 7 का difference है इन दोनों के बीच में 9 का difference है अब आप यहाँ पर notice तो यहाँ पर जो आपका pattern चल रहा है कुछ, इस तरीके से चल रहा है, 3 का difference, 5 का difference, 7 का difference, 9 का difference, और यह जब आप number notice करते हो, तो यह आपके किस तरीके के number है, यह आपके और numbers है, अगर आप plus 11 करते हो इसमें हापे, तो आपको क्या आएगा answer, 36, ठीक है, simple सा आप उसको जितना ज्यादा simple बनाओगे, वो आपके लिए उतना ज्यादा simple होता जाएगा, बट अगर आप उसी चीज़ को बहुत ज्यादा complicated बनाओगे, कि यह तो इतने जल्दी हापे इतने सारे number बढ़ गए, यहापे कम हो गई, क्या हो रहा है, ऐसा होता है reasoning में, बहुत सारे students के साथ होत और open mind से question के बारे में नहीं सोचोगे, तो वो नहीं होगा, और सबसे easy चीज़ ही होती है, कि आप option को देखो ही न, आप पता करो कि यह series पर pattern क्या follow, अगर आप option देखते हो, तो आप ज्यादा confused हो जाता हो, आप यह सोचते हो कि यह लगा के देख लूँ, यह लगा के देख आप इसको देखते हो, तो 216, 221, फिर 31, फिर 46, फिर 66, आप अगर इन दोनों के बीच में डिफरेंस देखते हो, तो अगर आप देखो, तो एक small digit है, बड़ी digit है, तो इन दोनों के बीच में 5 का डिफरेंस है, अगर आप 216 प्लस 5 करते हो, ओके, तो आपका 221 हो जाता है, तो आपने फिर इन दोनों के बीच में डिफरेंस देखा, इन दोनों के बीच में 10 का डिफरेंस है, आपका है, आपको क्या करना है, नेक्स्ट पर मूव करके दिखना है, यहापे कितना डिफरेंस है, यहापे 15 का डिफरेंस है, तो अब आपको पता चलेगा, 5, 10, 15, 20, 25, अब आपको simply इसमें 25 को प्लस कर देना है, अगर आप इसमें 25 प्लस कर दे हो तो आप देखो आपका क्या answer आता है, ठीक है, आप इसमें 25 प्लस करोगे तो आपका answer आएगा 291, तो आपका answer है इसमें 291 यह राप्शन डी, तो आपका यह question भी solve हो गया, ठीक है, pattern समझ में नहीं है तो एक बार फिर से बता देता हूँ, पहले 5 प्लस किया, फिर 10 प्लस किया, फिर 15 प्लस किया, फिर 20 प्लस किया, फिर 25 प्लस किया, ओके, जैसे हैं आप आपका 3, 5, 7, 9, उसी तरीके से 5, 10, 15, 5, 10, 15, 15, 20, 25, ठीक है, और अगर अभी तक आपको समझ में आ रहा है तो प्ल आपका 11, 16, 23, 32 और 43, अब फिर से वही प्रोब्लम में एक और नया पैटर्न आ गया, अब आपको फिर से वही चीज करने है, कुछ नहीं करना है, हर कोशिन में सेम चीज फोलो करने है, भले आपका पैटर्न अलग हो, वो आपको पता चल जाएगा, आपको इन दोनों के बीच में आपका कितना डिफरेंस है, 23, तो इन दोनों के बीच में आपका 9 का डिफरेंस है, तो आप अगर लिखते भी जाओ, 5, 7, 9, इन दोनों के बीच में आपका 9 का डिफरेंस था ना, ठीक है, फिर आप इसके आगे यहाँ पर देखते हूँ, तो इसमें आपका कितना डिफ 13, ओके, अब इसमें 13 प्लस करोगे, तो 13 को प्लस करने पे आपका क्या अंसर आएगा, 13 को प्लस करने पे आपका 56 आएगा, अब ये जो चीज़ है, ये आपको पता करना होगा, कि ये कौन सा नंबर है, कैसा नंबर है, ये मैं अल्रेडी अभी अभी उपर नीचे कहीं पर बत आपका ये question है, next है आपका 1, 6, 15, 28, 44 अब बहुत सारे students यहाँ पर ऐसे भी होंगे जो सोचेंगे कि हमने 19 क्यों नहीं add किया, ठीक है, 19 हमने इसलिए add नहीं किया क्योंकि यहाँ पर अगर आप 19 add करोगे तो आपका answer आएगा 64 बट यहाँ पर 64 आपका दिया हुआ ही नहीं है तो आपको फिर उसके आगे next number पर move करना होगा, जो कि आपका होता है 21, चीक है और अब हमने का next question देखने है, question number 8, अब question number 8 थोड़ा सा tricky है, यह थोड़ा सा hard होने जा रहा है, तो इस question को ध्यान से देखो, तीनों को और screenshot लो और solve करो, और फिर वीडियो को continue करना सबसे बहला आप देखते हो, 64 फिर 144, फिर 256, फिर 400, इतना hard सा देखने में लग रहा है but, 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 बहुत ऐसी है अगर आप 64 को ध्यान से देखो तो 64 का मतलब क्या होता है 64 का मतलब होता है, 8 का square ठीक है, 64 का मतलब होता है 8 square, 88 जा, 64 12 का square क्या होता है guys 144 ठीक है, next है आपका 256, 256 किसका square होता है, 256 आपका 16 का square होता है ओके, next है आपका 400 400 आपका किस चीज का square होता है 400 आपका 20 का square होता है, तो यही check अगर आपको square से याद होंगे तो आपके लिए solve करना थोड़ा सा easy हो जाएगा बट अगर आपको square से याद ने होगे तो थोड़ा सा difficult होगा बट आपको solve यह तब भी हो जाएगा तो अब आपको यही पता करना है कि पहले तो इनके बीच में पहले अब आप एक सीरिज में चीज यह है कि अब आपको यह देखना है पहले 8 का था फिर 4 पहले 8 का था फिर 12 का था फिर 16 का था फिर 20 का था अब आपके answer में इन्होंने series बना रखिया है 8 प्लस 4 12 प्लस 4 16 प्लस 4 20 और फिर उसके बाद 24 तो अब आपको 24 का square देखने है 24 का square गया होता है गाई सबका 24 का square होता है आपका 576 तो ये आपका correct answer है अब वही चीज़ आपको 9 question में देखने है कि 9 में आपका क्या देगा हुए question number 9 भी आपका ज़्यादा difficult ये बहुत ज़्यादा easy question है अब आप बस इसको ध्यान से देखिए इसमें भी आपका कुछ square या cube से related है question को रोकिए जब आप देखते हो तो आपका question number 1 में क्या है थोड़ा से शायद आप पर solve ना हो तो वीडियो को रोक लेना पहले solve करना फिर देखने इसको आगे मैं बता देता हूं तो इन्होंने किया है one plus one square plus one okay दैन है आपका आप five देखते हो तो two square plus one one square क्या होता है one होता है प्लस one क्या है तो यहाँ पर आपका two आगया next आप देखते हो तो five है तो two square square गया two two is a four 2 प्लस 1 5 next क्या होगा आपका करेगे देखिए next देखिए कि किस चीज का square लगेगा जब 1 है आ रहा है यहापर 2 आ रहा है तो यहापर obviously सर 3 आएगा और 3 का square होता है आपका 9 एंड प्लस 1 तो यहापर आपका 10 आगया next हो जाएगा आपका 4 का square 4 का square for 4 is 16 चीग है, square 16 प्लस 1 तो यह हो गया आपका 17, simple साप next कहाएगा, next आपका 5 आएगा 5 का जब आप square करोगे तो 25 आएगा 25 प्लस 1 आपका 26 होना चीए आपको देखना है, हाँ यहाँ पर 26 है हाँ, हाँ यहाँ पर 26 है, आपका answer correct, चीग है simple सी चीज, जब आप series को बिना options देखे solve करोगे, तो आपके solve करने के और answer correct होने के chances उतने ही ज़ादा बढ़ जाएगे next question है गाई सापका question number 10 और यह आपका last question है, तो इसको देखते है 210, 30, 68 फिर से वही problem, एक new series आ गई है, तो अब आपको ही पर देखना है कि क्या करना है okay, तो इसमें देखना है आपको कि किस तरीके से solve होगा, इस question को आप करिए, time लिजे थोड़ा सा बिल्कुल इसी तरीके से होगा, या तो cube हो सकता है, या फिर square ही हो सकता है, square में, 2 plus करे हो सकता है, कुछ भी हो सकता है ठीक है, नहीं हो रहा कोई बात नहीं, अगर आप देखते हूँ तो 1 cube plus 1 1 का कुछ भी कर लो तो 1 का तो 1 ही रहेगा, 1 plus 1, 2 okay, next आप देखते हो 1 के बाद आता है आपका, 2 का अगर आप cube करते हो, तो क्या आएगा 2, 2 is a 4, 2 is a 8 plus 2, तो आगे आपका 10 2 into 2, 4 and 4 into 2, 8, 8 plus 2 क्या होगा आपका 10, अब ये वाले सीरिस में आपकी फोलो हो रही है, 2 के बाद आपका क्या आजाएगा 3 आजाएगा, 3 का क्यों करोगे 3, 3 is a 9, 9 into 3 27, 27 plus 3 30 30 होगा आपका, यहापे आपका 30 है, इसके बाद आपका 4 आजाएगा 4 का हो जाएगा 4 का cube plus 4 that is 68 उसके बाद आपका 5 का हो जाएगा 5 का cube plus 5 5 into 5 that is 25 and 25 into 5 is equal to 125 and 125 plus 5 is equal to 130, तो यहापे आपका 130 आजाएगा, अब आपको देखने की option में आपका 120 है, जी आपका 120 option में है तो इस तरीके से आप reasoning को easily solve कर सकते हो reasoning के इतनी ज़्यादा hard नहीं है जित्ता आप सोचते हो, reasoning में बस आपका एक छोटा सा common sense लगना है, आप mind को जितना ज़्यादा open करके free बैट के सोचोगे, उतना जल्दी और उतना ही ज़्यादा easily आपके reasoning solve हो जाएगी, अगर आप उसमें ज़्यादा दिमाग लगाने की कोशिश करोगे, उसमें आप rocket science लगाने की कोशिश करोगे तो obviously वो आपकी गलत हो जाएगी, ठीक है, सबसे important आप cubes थोड़े से याद कर लिजए, 20 और 30 तक और squares भी याद कर लिजए, क्यूंकि reasoning में इस type के questions आपके आते ही आते हैं, और जब आपको cubes और squares याद नहीं होंगे, तो आपके question को solve करने में आपको obviously time लगने वाला है, ठीक है guys, तो आज के लिए वीडियो में सिर्फ इतना ही है, अगर आपने अभी तक किस से पहले वाली दो वीडियोस नहीं देखी हैं, तो उन दोनों को please जरूर जाके देख लीजेगा series के बाद इसका आपका एक और part आएगा, और उसके बाद हम आपके series के mix वाले question करेंगे, जिसमें आपको चारो type के reasoning होगी, आपकी alphabet भी words भी, digit और numbers भी और आपकी mixed वाली भी ठीक है, तो वो सभी reasoning के question करेंगे, हम इसके fifth या fifth part में या फिर हम weekly कर लेंगे उसके बाद निया topic स्टार्ट कर देंगे, जैसा भी आप सभी बोलोगे, हम चार, तीन topic होगे हैं आपके, तीन topic बोल रहा हूँ, मतलब reasoning के तीन पार्ट थे, तीन होगे, एक रह रहा है वो कल को करा दूँगा, और अगर अभी तक आपने वो नहीं देखिए, तो जाकर उसको questions इसी type के आने वाले हैं, और मैं उसी type के questions करा रहा हूँ, जो आपके DRDO, MTS के exams में आएंगे, उसी के साथ आपकी और भी classes चल रही हैं, आपकी दिन में 2 बजे आपको general awareness की class मिल जाती है, उसी के साथ आपकी morning में current affairs में try करता हूँ, 6 बजे upload कर दूँ, बट कभी-कभी लेटे हो जाती है, तो 8 बजे upload हो जाती है, मैं try करूँगा, उसी के साथ-साथ, English के साथ-साथ, अब आपके Hindi के current affairs भी आने वाली हैं, अभी recently 11 तारिक तक तो मैं आपके English वाले current affairs को ही Hindi में explain कर रहा हूँ, बट 11 तारिक के बाद आपके Hindi के current affairs भी आजाएंगे, Hindi के current affairs के अलग वीडियो आएगे आपके Hindi English के current affairs के अलग वीडियो आएगी ठीके, दोनों के एक अलग-अलग different वीडियो, उसी के साथ वीडियो अच्छे लगी तो like जरूर कर दीजेगा, share जरूर कर दीजेगा, subscribe करे भी न, मत जाना ठीके guys, so with that said, bye-bye, take care and all the best